Hello दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं separation of teeth के बारे में, जो कि इम्पोर्टेंट है for the university as well as for NEET MDS। और यहाँ से ढेर सारे एमसीक्यूज पूछे जाते हैं। So let's start separation of teeth. सबसे पहले बात करेंगे INTRODUCTION की। तो INTRODUCTION में separation of teeth may be necessary during some restorative procedures. तो हमें separation of the teeth क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, जब हम लोग रेस्टोरेटिव प्रोसीजर कर रहे होते हैं, restoration कर रहे होते हैं, तब हमें टूथ को separation करना होता है in order to improve convenience form for the dentist. अब मान लीजिए, मान लो ये एक टूथ है, ओके, और उसका एडजेसेंट टूथ है। यहाँ पे मैंने क्लास टू cavity प्रिपेयर करना है और मेरे को रेस्टोर करना है, और ये जो एडजेसेंट टूथ है वो बहुत ही, मतलब इससे एकदम चिपका हुआ है मान लो, और इसमें स्पेस नहीं है। तो मैं अगर इसको रेस्टोर करूँगा, अगर मतलब मान लो मैं इसको restoration कर रहा हूँ, तो क्या होगा, ये इस टूथ पे भी, अ, एडजेसेंट चिपक जाएगा, क्योंकि जो रेस्टोरेटिव मटेरियल होता है, मान लीजिए अगर मैं जीआईसी ग्लास आयनोमर सीमेंट को डाल रहा हूँ, ओके, और मैं इस पर रेस्टोर कर रहा हूँ, तो अगर मान लो ये इस पर अगर चिपक गया, क्योंकि वो केमिकली बॉन्ड होता है वो टूथ से, अगर ये दोनों में चिपक गया तो वो सही नहीं है ना, क्योंकि एवरी टूथ अलग-अलग दांत में सेपरेशंस रहने चाहिए, ओके। तो क्या होगा, हम एक बैंड लगा देंगे, इसको थोड़ा सा सेपरेट कर देंगे, तब जाके हम आसानी से restoration कर सकते हैं। Simple. And to prevent damage to the teeth. अब मान लो अगर मैं टूथ preparation कर रहा हूँ और ये एडजेसेंट अगर मैं बर से, अ, cavity प्रिपेयर कर रहा हूँ, तो अगर एडजेसेंट टूथ में लग गया तो एडजेसेंट टूथ भी, अ, ग्राइंड हो जाएगा, खराब हो जाएगा। तो इसी वजह से हम थोड़ा सा टूथ को सेपरेट करते हैं। एंड there supporting tissue. मान लो अब सपोर्टिंग टिश्यू कैसे, जिंजाइवा है नीचे, ओके, अगर थोड़ा सा मैंने सेपरेट नहीं किया और एम, अ, जिंजाइवा आ गया इस पे, तो क्या होगा कि मैं जिंजाइवा को भी लाइक हार्म कर दूंगा बर से। इसी वजह से हम लोग को separation of the tooth ज़रूरी है। तो INTRODUCTION समझ गए। अब this is an important step in achieving the functional contacts, contours, occlusal during restorative procedure. अब देखो, मान लो इस फिगर से इस पॉइंट को समझते हैं। देखो अब मेरे को क्लास टू, अ, cavity प्रिपेयर कर लिया और मुझे रेस्टोर करना है, तो क्या होगा, अगर मैं ये बैंड ना लगाऊं और ऐसे ही भर दूं तो वो क्या होगा, या तो वो ऊंचा हो सकता है या तो वो, अ, डेप्थ पे हो सकता है। तो मतलब क्या है कि अगर हम बैंड लगा रहे हैं तो बैंड लगाने से क्या होगा, जब हम लोग रेस्टोर करेंगे, इसमें रेस्टोरेटिव मटेरियल भरेंगे और कंडेंस करेंगे, तो वो एक शेप में आ जाएगा, जैसे हमारा पहले था ना टूथ, उसी शेप में ये अडेप्ट हो जाएगा। तो फंक्शनल कॉन्टेक्ट मेंटेन रहेगा इस टूथ और इस टूथ से, कंटूर बहुत अच्छा हो जाएगा एंड अक्लूजल ड्यूरिंग, और अक्लूजन भी सही रहेगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान रखना है।
नाउ अब डेफिनेशन की बात करते हैं। सो टूथ मूवमेंट और separation of tooth, तो separation of tooth को टूथ मूवमेंट भी बोला जाता है। So it is defined as a process of separating the involved teeth slightly, okay, याद रखना, याद रखना, इतना ज्यादा मूव नहीं करना है, slightly away from each other और bringing them closer to each other. एक चीज याद रखना, इसमें separation of tooth का मतलब नहीं कि दोनों दांत को सेपरेट कर दिया, ऐसा नहीं है। Bringing them close to each other मतलब क्लोज भी लाना, मतलब आप सेपरेट कर रहे हो, इसका मतलब ये नहीं कि अलग ही कर रहे हो, टूथ मूवमेंट करवा रहे हो आप। So bringing them closer to each other भी होना चाहिए। तो जैसे देखो, अब ये जो केस है, ये जो है डाइस्टीमा का केस है, ओके, तो मिडलाइन डाइस्टीमा है ये। अब इसको क्लोज लाना है तो आप क्या करोगे, इसके लिए इलास्टिक बैंड्स आते हैं, ठीक है। तो इलास्टिक बैंड्स अगर ये दोनों दांतों में ऐसे लगाओगे तो ये दोनों दांत आपस में जुड़ेंगे, सामने आएँगे, ठीक है। तो डाइस्टीमा क्लोज हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो इसमें ये याद रखना, जब आप डेफिनेशन लिखोगे separation of tooth का, तो सिर्फ इसमें ये नहीं लिखोगे कि slightly away from each other, bringing them closer to each other भी लिखना जरूरी है, ठीक है ना। तो ये याद रखना है। Now need for tooth separation, हम टूथ separation क्यों कर रहे हैं भाई? तो सबसे पहले DIAGNOSIS के लिए, for diagnosis of initial proximal caries, especially when it does not show up on the radiograph. क्या होता है, कभी-कभी इनिशियल केरीज लग जाता है मीजियल और डिस्टल रीजन पे, और एक्सरे जब करते हैं हम लोग, आईओपीए करते हैं, तो उसमें भी पता नहीं लगता है। तो उसको पता करने के लिए हम क्या करें, अब एक्सरे में पता नहीं लगा तो उसको पता करने के लिए हम क्या करेंगे, टूथ को सेपरेट करेंगे, या तो इलास्टिक बैंड्स लगा देंगे या फिर WEDGES लगा देंगे, थोड़ा सेपरेट करेंगे तो उससे हमारा प्रोब आसानी से जाके वहां पता कर सकता है, ठीक है। तो DIAGNOSIS पर्पस के लिए यूज हो गया। अब आता है cavity preparation. So as a mean of convenience form for providing adequate access, access to proximal cavity preparation as in case of class 2 और क्लास 3 cavity preparation. अब देखिए, अगर आप क्लास 2 cavity preparation कर रहे हो या फिर क्लास 3 cavity preparation कर रहे हो तो प्रॉक्सिमल सरफेस आ गया, मीजियल या फिर डिस्टल, तो वहां आपको जब आप प्रिपेयर कर रहे होगे तो आपको दिखेगा नहीं, ठीक है, तो आपको सेपरेट करना पड़ेगा उसको। जब आप सेपरेट करोगे तब जाके आप प्रॉक्सिमल सरफेस अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। और, और एक और चांस भी होता है कि आप जब प्रिपेयर कर रहे हो तो एडजेसेंट टूथ पे बर ना जाए आपका, तो उसके लिए भी हम लोग सेपरेट करते हैं, ठीक है। तो cavity preparation के वक्त भी काम आता है, ठीक है। ये देखिए, जैसे आप क्लास 2 cavity prepare कर रहे हो तो हमें separation जरूरी है। ये जो WEDGE लगाया है ये क्या कर रहा है, इसको सेपरेट कर रहा है और इस, जो बैंड है उसको अडेप्ट भी करा रहा है ढंग से, तो separation बहुत ज़रूरी है। Okay, now matrix placement. Matrix placement के लिए आपको separation की ज़रूरत है। To create space for inserting matrix band such as during class two restoration. आप देखो आपके दांत के बीच में स्पेस नहीं है, आपको स्पेस चाहिए, मैट्रिक्स बैंड तो लगाना ही पड़ेगा अगर क्लास टू cavity restoration कर रहे हो तो स्पेस नहीं है, तो स्पेस प्रोवाइड करने के लिए आपको WEDGES लगाने पड़ेंगे और सेपरेट करना पड़ेगा, तब जाके आप मैट्रिक्स लगा सकते हो। ठीक है, अब होता है POLISHING RESTORATION. Restoration को पॉलिश करने के लिए भी आपको स्पेस चाहिए। कैसे? For ease of polishing the proximal surface of class three and class four restoration. अब जो क्लास थ्री है जो कि without involvement of proximal surface होता है, और जो क्लास फोर है with involvement of proximal surface. मान लो अगर ये टूथ फ्रैक्चर है, ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको पॉलिश करना है। आपने कॉम्पोजिट लगा दिया यहाँ तक, ऐसे कॉम्पोजिट से बना दिया, अब इसको पॉलिश करना है। तो इंटरप्रॉक्सिमल सरफेस कैसे करोगे पॉलिश? जब तक स्पेस नहीं दोगे, यहाँ पे जब, जब बना दिया आपने, जब तक आप स्पेस प्रोवाइड नहीं करोगे आप पॉलिश कैसे करोगे इंटरप्रॉक्सिमल सरफेसेस? तो इसलिए स्पेस ज़रूरी है। अब REPOSITIONING DRIFTED TEETH, क्या होता है, कभी-कभी टूथ जो होता है अगर एब्सेंट है तो जो आजू-बाजू के जो टीथ होते हैं, एडजेसेंट टीथ होते हैं, वो क्या होता है, ड्रिफ्ट हो जाते हैं। तो उसको भी शिफ्ट करने के लिए हम लोग separation की ज़रूरत है, मतलब टूथ को मूव कराना है। To reposition teeth that, uh, that are tilted और drifted due to the caries और faulty restoration back to their correct physiological relationship में लाने के लिए हमें करना पड़ेगा। So this help in maintaining periodontal health. इससे पेरियोडोंटल हेल्थ भी मेंटेन होगा। क्यों? क्योंकि अब अगर ये मान लो अपने पोजीशन पे होगा, बाइटिंग फोर्स सही से लगेगा, ये ऑक्लूजन अच्छे से बैठेगा, तो पेरियोडोंटल लिगामेंट्स भी एकदम हेल्दी रहेंगे, ठीक है ना। अब REMOVAL OF FOREIGN BODIES, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी एडजेसेंट टूथ पे खाना फंस जाता है, तो उसको निकालने के लिए आपको टूथ separation करना पड़ेगा। Okay, so to remove foreign object that are wedged interproximally between teeth causing periodontal damage, जो पेरियोडोंटल डैमेज कर रहा है उसको, तो इसलिए हमें उसको निकालने के लिए हमें separation की जरूरत पड़ेगी। Okay, now methods of tooth separation. तो कौन-कौन से मेथड्स हैं टूथ separation के? देखो, एक तो होता है रैपिड और इमीडिएट separation, एक होता है स्लो और डिलेड separation. तो ये दोनों अभी डिटेल में पढ़ेंगे, रैपिड और, अ, स्लो, अ, क्या होता है। सो रैपिड और इमीडिएट टूथ separation में here the tooth movement is achieved rapidly over a short period of time, मतलब कम समय में हम लोग टूथ separation कर देते हैं। Okay, it may be achieve by wedge principle और ट्रैक्शन प्रिंसिपल। देखो दो प्रिंसिपल्स होते हैं, एक होता है वेज प्रिंसिपल, एक होता है ट्रैक्शन प्रिंसिपल। इन दोनों को हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी। ओके, तो अब बात करते हैं separation by wedge principal. अब वेज प्रिंसिपल से separation करना है। So in this principle a pointed wedge shaped device is inserted between the contacting teeth to produce desired amount of separation. Okay, तो एक ये, ये जो एक इंस्ट्रूमेंट होता है, इसमें क्या होता है कि जो पॉइंटेड होता है, शेप्ड का होता है, इसको दोनों इंटरप्रॉक्सिमल सरफेस में डालते हैं और कॉन्टैक्टिंग को सेपरेट करते हैं हम लोग, ठीक है। तो एक आता है हमारा ELLIOT;S SEPARATOR आता है और एक WEDGES आता है, ठीक है ना। ये दोनों को अभी हम पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं ELLIOT;S SEPARATOR की। तो ये जो ELLIOT;S SEPARATOR है ये एक मैकेनिकल डिवाइस है। मैं दिखाता हूँ ELLIOT;S SEPARATOR, ये देखिए, ये ELLIOT;S SEPARATOR ऐसा दिखता है, ठीक है ना। It has a single bow with two jaw which can be adjusted by a knob. देखो इसमें एक ही बो है और ये देखो दो जॉज हैं इसके, ठीक है ना, दो जॉज होते हैं और इसको एडजस्ट किया जाता है ये स्क्रू से, ठीक है। अब देखो ये कैसे लगाया जाता है टूथ में, ये देखो दोनों इंटरप्रॉक्सिमल, हम लोग ने इंटरप्रॉक्सिमल सरफेस में ये दोनों जॉ को डाल दिया, फिर हम स्क्रू टाइट करेंगे तो ये क्या होगा, ये आपस में दोनों आते रहेंगे, आते रहेंगे और ये दोनों के बीच में स्पेस क्रिएट करेगा। ये देखिए, when the knob is turned clockwise, अगर घुमाओगे इसे तो jaw move towards one another thereby wedging the teeth apart, तो, अ, टीथ को अपार्ट कर देगा। अब याद रखना कितना सेपरेट करना ये भी पता होना चाहिए। तो degree of separation achieve should not exceed the thickness of the periodontal ligament, that is not more than 0.2 to 0.5। मतलब आपको 0.2 टू 0.5 एम एम से ज्यादा separation नहीं करना है, ठीक है, ये चीज याद रखनी है। अब बात करते हैं WEDGES। WEDGES से कैसे सेपरेट करोगे? तो वेज क्या है? WEDGES are devices that create rapid separation during tooth preparation and restoration. तो ये भी रैपिड preparation करता है, मतलब रैपिड separation करता है, ओके, टूथ preparation के टाइम पे या फिर restoration के टाइम पे। अब ये जो WEDGES होता है वो दो मटेरियल से बनता है, एक तो वुड का होता है और एक प्लास्टिक का होता है। तो दोनों पढ़ेंगे, वुड और प्लास्टिक दोनों को समझेंगे। अब ये जो वुडन WEDGES है, देखो वुडन WEDGES ऐसे दिखता है, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के आते हैं, इसको पहले पढ़ते हैं डिटेल में। तो जो ये वुडन WEDGES है are made from soft wood like pine और हार्ड वुड लाइक ओक। मतलब ये सॉफ्ट वुड लाइक पाइन से भी बनाया जाता है और वुड लाइक ओक ट्री से भी बनाया जाता है। दे मे बी मेडिकेटेड, इसको मेडिकेटेड बनाया जाता है, ये चीज याद रखना है, ठीक है ना। Wooden WEDGES are usually preferred as they are easy to trim. देखो वुड वेज है, आसानी से ट्रिम कर सकते हो, अगर नहीं मान लो इंटरडेंटरी जाए तो आप ट्रिम कर दो। एंड अडेप्ट वेल, ये आसानी से अडेप्ट भी हो जाता है, ये फायदा है इसका। एंड ऑल्सो एब्जॉर्ब मॉइस्चर, देखो, and swell to provide adequate stabilization of matrix. देखो अब क्या है, ये वुडन है, अब आपका सलाइवा आएगा, पानी लगेगा तो वो क्या होगा, स्वेल अप हो जाएगा। जब स्वेल अप हो जाएगा तो वो और अच्छे से सेपरेट कर पाएगा। तो ये वुडन का फायदा है भाई। They are used along with metal matrices, इसको मेटल मैट्रेसेस के साथ यूज किया जाता है। देखिए ये देखिए, ये वुडन WEDGES होता है, ये जो येलो येलो देख रहे हो ना, ये वुडन WEDGES है। ये दोनों के दांतों के बीच में लगाया है, इसको मेटल बैंड्स के साथ यूज़ किया, पहले मेटल बैंड लगा दिया, उसके बाद इसको इंसर्ट किया ताकि ये मेटल बैंड्स को पुश करके रखे, ठीक है, और सेपरेट भी करे, ठीक है। Wooden wedges can be of two type होता है, टू शेप का आता है। एक तो आता है आपका ट्रायंगुलर, एक ट्रायंगुलर टाइप का होता है। तो triangular wedges are commercially available, use किया जाता है, मैं भी यूज़ करता हूँ इसे क्लिनिक्स में, ट्रायंगुलर टाइप का। They are preferred for cavities with deep gingival margin. अब देखो ये कहाँ यूज़ किया जाएगा, वहाँ ही यूज़ करेंगे जहाँ डीप जिंजाइवल मार्जिन हो जगह। जैसे फिगर में देखो, इसका जो जिंजाइवा है इस पोर्शन का एकदम नीचे चला गया है, डीप है, ठीक है। तो मैं यहाँ इस वेज को यूज़ करूंगा, पहले मैं बैंड लगाऊंगा, इसके बाद इसको इंसर्ट करूंगा, ओके। तो ये यूज़ करेंगे डीप जिंजाइवल मार्जिन पे, एमसीक्यू याद रखिएगा, ठीक है ना। अब ये देखते हैं कैसे इसको इंसर्ट करना है। The broader base must contact the gingiva and retract it. ये देखो, ये ब्रॉडर बेस है, ये बेस है, तो ये जाएगा जिंजाइवा के साइड में, ठीक है। अब देखो मैं बताता हूँ आपको, देखो जैसे हम इंसर्ट करेंगे तो इस साइड से हम इंसर्ट करेंगे और ये जो, ये जो स्क्वायर एंड है वो निकालने के काम आएगा, ठीक है ना। इसको पकड़ के निकालेंगे हम लोग और ये अंदर जाएगा। इसका जो टिप होता है वो राउंडेड होता है, वो जिंजाइवा को हार्म नहीं करता है, ठीक है। मैं प्रैक्टिकली भी आपको दिखाऊंगा, अगर कोई पेशेंट आया RESTORATION वाला तो मैं आपको करके दिखाऊंगा ये। देखो अब राउंड वाला, अब round wedges can be made from wooden picks, toothpicks, जो अपने टूथपिक्स होते हैं उससे बनाए जाते हैं, ये प्लास्टिक के भी होते हैं। They are preferred in ideal class two cavity preparation में हम लोग यूज करते हैं राउंड वाला। As a wedging action is closer to the gingival margin अगर रहा तो देख, जैसे ये देखो, ये एकदम राउंडेड टूथपिक्स है, ये प्लास्टिक में आते हैं। अब देखो प्लास्टिक WEDGES भी होता है। अब प्लास्टिक WEDGES कैसा होता है, are commercially available for use with either transparent matrices और मेटल मैट्राइसेस। मतलब जो प्लास्टिक WEDGES होता है ना वो ट्रांसपेरेंट मैट्राइसेस में भी यूज किया जाता है और मेटल मैट्राइसेस में भी। However they can not be trimmed and thus can not be custom fit. इसकी यही दिक्कत है, आप ये प्लास्टिक वाले को ना ट्रिम नहीं कर सकते, अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं कर सकते, ये जैसा है वैसे ही रहेगा। अब देखो एक आता है लाइट ट्रांसमिटिंग WEDGES। अब लाइट ट्रांसमिटिंग WEDGES क्या है, आर स्पेशल प्लास्टिक WEDGES होता है ये, which are transparent and have a light reflecting core. देखो इसमें से ना लाइट रिफ्लेक्ट करता है, ये फायदा कब करता है, जब आप कॉम्पोजिट RESTORATION करते हो। आप कॉम्पोजिट को क्योर्ड करने के लिए आप लाइट का इस्तेमाल करते हो। अगर आप वुडन वेज यूज करोगे तो वो इंटरफेयर करेगा उसको क्योरिंग में, तो इसलिए हम लोग ने ये वाला वेज इंट्रोड्यूस किया है लाइट, अ, जो कि ट्रांसमिट कर सकता है इसके अंदर से और क्योरिंग में, अ, कोई इंटरफेरेंस नहीं करेगा। ओके, जैसे ये देखो यहाँ पे हम क्योर कर रहे हैं क्लास टू को, तो हमने जो वेज लगाया है वो आसानी से लाइट पास हो रहा है इसमें से, ठीक है ना, तो क्योरिंग में कोई दिक्कत नहीं देगा। So they are design for use with transparent matrices while placing class two composite restoration. मैंने बताया था कॉम्पोजिट RESTORATION में यूज होता है। नाउ एक होता है स्पेशल WEDGING TECHNIQUE। अब स्पेशल WEDGING TECHNIQUE क्या है? ये पिगी बैक WEDGING, ये गाइज शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में पूछा जाता है ये पिगी बैक WEDGING, ये ध्यान से देखना है आपको। ये पिगी बैक WEDGING क्या होता है, कहाँ यूज करते हैं देखते हैं। In situations where there is gingival recession, जहाँ पे जिंजाइवल रेसेशन होगा, पहला एमसीक्यू, तो जिंजाइवल रेसेशन में हम लोग पिगी बैक WEDGING use करते हैं, ठीक है, याद रखना है। And the proximal box is shallow gingival, अगर जो ये प्रॉक्सिमल बॉक्स आपने बनाया है, मतलब यार ये जो टूथ प्रिपरेशन का जो प्रॉक्सिमल बॉक्स अगर वो शैलो हुआ तब हम लोग पिगी बैक WEDGING का यूज करेंगे। अब ये क्या होता है देखते हैं। So a single wedge may be very much apical to the gingival margin. अगर आप सिंगल मान लो, अगर आप ये शैलो है और आपने क्या किया है, एक वेज लगा दिया, तो एक वेज लगा दिया यहाँ पे, तो ये एनफ नहीं है ना, ऊपर वाला पोर्शन तो ये चिपका नहीं गया ना, मतलब अगर यहाँ पे मैट्रिक्स बैंड लगाया तो ऊपर वाला तो ये, अ, मतलब इससे टच नहीं हुआ ना, क्योंकि हमें ऐसे चाहिए, टच तो नहीं हुआ, सिर्फ नीचे वाला हुआ, तो लगाने के लिए एक और लगा देंगे हम लोग, ठीक है। तो in such cases a second usually smaller wedge is piggy backed over the first wedge, मतलब पहले वेज के ऊपर ही लगा देंगे हम एक और। देखिए जैसे ये देखिए, मैं दिखाता हूँ, इधर देखो, ये एक वेज था बड़ा, ठीक है, ये नीचे अडेप्ट हो गया, इसके ऊपर एक छोटा सा वेज लगा देंगे, ये और अडेप्ट कर लेगा, ठीक है ना, यही बोल रहा है। This will ensure proper contour of the matrix. तो कंटूर जो मैट्रिक्स बैंड मैं बता रहा था उसको अच्छे से कंटूर देगा, और प्रेस करेगा तो और अच्छे से टूथ कंटूर मिलेगा। अब बात करते हैं डबल WEDGING की। डबल WEDGING भी आता है। So this refer to the technique of using two WEDGES, ठीक है। डबल WEDGING में हम लोग दो वेज यूज करते हैं, वन फ्रॉम बकल एस्पेक्ट और अनदर फ्रॉम लिंगुअल एस्पेक्ट। देखो फिगर में देखो, एक बकल एस्पेक्ट से दिया है और एक लिंगुअल एस्पेक्ट से दिया है, दो WEDGING होता है, डबल WEDGING बोलते हैं इसको, ठीक है। To provide close adaptation of the matrix band at the cervical aspect of the tooth, क्योंकि क्या होता है cervical aspect of the tooth में RESTORATION ओवरहैंगिंग नहीं करना चाहिए, तो सर्वाइकल एस्पेक्ट में आराम से अडेप्ट होना चाहिए। उसके लिए हम लोग क्या किया, बकल से और लिंगुअल से हमने वेज डाले हैं, ठीक है। Now this may be indicated when proximal box is wide in buccolingual dimension or in case of spacing between the adjacent teeth. देखो ये सम, ये, ये पॉइंट इसलिए तो इंडिकेट कर रहे हैं ना, क्योंकि जब प्रॉक्सिमल बॉक्स वाइड है बकोलिंगुअली तब हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना।
अब देखो दूसरा पॉइंट है वेज वेजिंग। अब वेज वेजिंग क्या है ये भी पूछता है। This technique is employed primarily on the mesial aspect of maxillary first molar. ये जो वेज वेजिंग, अब यही एमसीक्यू यहीं याद रखो, क्योंकि जो वेज वेजिंग होता है ना, ध्यान रखना मैक्सिलरी फर्स्ट प्रीमोलर्स में यूज करते हैं। तो ये देखो ये कैनाइन हो गया, ये फर्स्ट प्रीमोलर हो गया, उसके मीजियल एस्पेक्ट में हम लोग वेज वेजिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो याद रखना ये क्वेश्चन पूछता है कि वेज वेजिंग कौन से, अ, टूथ में करते हैं, तो मैक्सिलरी फर्स्ट प्रीमोलर। अब मैक्सिलरी फर्स्ट प्रीमोलर में ही क्यों करते हैं भाई? इसलिए करते हैं क्योंकि जो मैक्स, जो मैक्सिलरी प्रीमोलर होता है ना, उसका जो मीजियल सरफेस होता है उसके सर्वाइकल पोर्शन में कॉन्केविटीज रहती है, फ्लूट्स रहता है, तो अडेप्ट नहीं हो पाता ढंग से, इसी वजह से हम लोग वेज वेजिंग करते हैं। मैं अभी अब समझाऊंगा। Since these teeth have fluted area, concave area in the root near the gingival margin, समझे? इसी वजह से ये देखो फिगर में समझाता हूँ तब समझ में। ये देखो जैसे ये मीजियल सरफेस है, ये देखो कैसे फ्लोटिंग है, कॉन्केविटी है, इस वजह से हम लोग वेज वेजिंग करते हैं, ठीक है ना। Placing a single wedge में still leave an open margin gingivally. देखो इस फिगर में देखो, अम, मैं समझाता हूँ आपको, देखो इस फिगर में देखो, जब आपने एक डाला, ठीक है, तो, तो ये जो बैंड है ये कॉम्प्रेस कर रहा है, फिर भी स्पेस बच गया। ये देखो स्पेस बच गया ना यहाँ पे, opening between matrix and gingival margin, क्योंकि क्यों बच गया स्पेस, क्योंकि यार कॉन्केविटी है तो वो स्पेस बच गया। तो इसकी वजह से हम क्या करेंगे, एक ऊपर से और डाल देंगे। Therefore, a second wedge can be inserted between the first wedge and the, uh, sec-, uh, and the band, तो वो और जाके अडेप्ट हो जाएगा, so that this opening is eliminated and the matrix band is well adapted to the gingival margin of the prepared cavity. ठीक है, तो गाइज I hope आप समझ गए होंगे, अ, ये spacing of the teeth, WEDGES समझ गए होंगे। सो, अगर कोई कुछ चीज़ नहीं समझ में आए तो मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूँगा। पढ़ते रहिए। Thank you so much.